तो नमस्ते सभी को, और इस मॉर्निंग सेशन में सभी का स्वागत है। सुबह के सत्र में सभी का स्वागत है। तो इस सत्र में हम लोग स्टेप फाइव पर बात कर रहे हैं, और पहले से देखेंगे तो स्टेप वन से होते हुए स्टेप फाइव तक हम लोग आए हैं। और स्टेप फोर और फाइव को अगर हम लोग मिलाकर देखेंगे तो एक यहाँ पर महत्वपूर्ण बात हो रही है कि स्टेप फोर में हम इस बात पर डिस्कशन कर रहे हैं कि ये निर्णय का आधार कौन है, और जब ये बात तय हो जाए कि निर्णय का आधार मेरा ही है, मैंने ही निर्णय लिया हुआ है, फिर स्टेप फाइव में हम लोग ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि जो निर्णय हम ले रहे हैं ये समझ के आधार पर है कि मान्यता के आधार पर है। ये जांचना इसलिए ज़रूरी है कि मान्यता के आधार पर अगर निर्णय होगा तो उसमें निश्चितता नहीं होगी, समझ के आधार पर जो निर्णय होगा उसमें निश्चितता होगी, उससे निश्चित भाव में निश्चितता रहेगी, फिर विचार बनेंगे, फिर उसका हम कंफर्टेबल रहेंगे। मान्यता के आधार पर अगर हम चलते हैं तो कभी भाव सही बनेंगे, कभी भाव सही नहीं बनेंगे, अनिश्चितता बनी रहेगी। तो बेसिकली स्टेप फाइव में जाकर जब हम अपने से पूछते हैं कि मैं निरंतर सुखी रहना चाहता हूँ, लेकिन मेरे भाव फिर अन्यथा क्यों बन जाते हैं। निरंतर सुखी होने के लिए तो हमारे में जो भाव बनना चाहिए वो विश्वास का बनना चाहिए, सम्मान का बनना चाहिए, स्नेह का बनना चाहिए, ममता का बनना चाहिए, वात्सल्य का बनना चाहिए, प्रेम का बनना चाहिए। लेकिन जब हम निर्णय लेते हैं तो इससे अन्यथा भाव क्यों बन जाते हैं, इस बात का आंसर इस स्टेप फाइव से निकल के आता है। तो आंसर ये निकल के आता है, इसका मतलब ये हुआ कि हम चाहना में तो क्लियर हैं कि निरंतर सुखपूर्वक जीना चाहते हैं, लेकिन जब निर्णय लेने जाते हैं तो हमारे संस्कारों में बहुत गहराई से चीज़ें बनी हुई हैं और वो अन्यथा बनी हुई हैं। जैसा अस्तित्व है, अस्तित्व में इकाइयाँ हैं, इकाइयों का जो संबंध है उससे अन्यथा कुछ बना हुआ है, और वो बना इसलिए हुआ है क्योंकि हमने बिना समझे वास्तविकताओं को कुछ मान लिया है। तो वास्तविकताओं के बारे में कुछ मान लिया है, उस मानने के आधार पर निर्णय होता है, और वो निर्णय देखेंगे तो सह अस्तित्व से अन्यथा हो जाता है। अन्यथा हो जाता है तो अन्यथा भाव आते हैं, फिर उससे विचार फैलता है, फिर व्यवहार होता है। तो उस पूरे प्रोसेस में हम दुखी रहते हैं, और मेरे जब व्यवहार को दूसरा स्वीकारता नहीं है तो भी हम दुखी रहते हैं। तो अगर इस तरह से देखेंगे तो स्टेप फाइव एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, जिसमें हर बार हर निर्णय को मैं ये देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि मान्यता से आया है कि समझ से आया है। तो इवन सही निर्णय भी हुआ है तो भी हम एक बार उसको देख रहे हैं कि मान्यता से है कि समझ से है। तो हो सकता है अभी हम किसी से बारे में सोच रहे हैं ना, उसके लिए भाव सही हो, लेकिन उसको भी एक बार ठीक से देखना आवश्यक है कि ये जो भाव ठीक भी है, ये मान्यता के कारण भाव ठीक है या मैंने वास्तविकताओं को समझा है, उस समझ से भाव बन रहा है, इसलिए वो ठीक है। तो स्टेप फाइव को देखेंगे तो देखने की प्रक्रिया में चीज़ों को बार बार इवेल्युएट करने की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस अर्थ में देखेंगे तो स्टेप फाइव एक महत्वपूर्ण स्टेप है, क्योंकि यहाँ से ये तय होगा कि हमको अब वास्तविकताओं को समझने की आवश्यकता है, सही समझ को समझने की आवश्यकता है। यहाँ से ये पता चलेगा कि मान्यताओं से निश्चितता नहीं होती है है ना। एक ही व्यक्ति से सुबह हम अच्छा बोल रहे थे, उसके लिए अच्छे भाव चल रहे थे, शाम तक आते आते उसी व्यक्ति के लिए भाव बदल जाता है, तो व्यक्ति भी वही है है ना। लेकिन हमारे में ये भाव बार बार क्यों बदल रहा है? अगर बदल रहा है तो इसका मतलब सुबह में किसी एक मान्यता के तहत निर्णय ले रहा था, शाम को हमारी मान्यता ही दूसरी एक्टिवेट हो गई है, उसकी तहत हम निर्णय ले रहे हैं, है ना। एक वातावरण में मुझे अच्छा लग रहा था, मैं अप्रिसिएट कर रहा था, दूसरे तरह के वातावरण में उसी आदमी को कर्ज करने लगा हूँ, उसके बारे में बुरा सोचने लगा हूँ। ये जो अपने में वेरिएशन आता है, ये जो अपने में अनिश्चितता दिखती है, इसका एक अर्थ ये भी है कि हमारे में बहुत सारी मान्यताएँ हैं और वो मान्यताएँ एक्टिवेट होती रहती हैं। तो हम चाहते तो निरंतर सुखपूर्वक जीना है, चाहते तो तृप्तिपूर्वक जीना है, लेकिन निर्णय किसी और अर्थ में हो जाता है। तो अभी देखेंगे तो हमारा निर्णय व्यक्ति के हिसाब से बदल जाता है, प्लेस के हिसाब से बदल जाता है ना, वातावरण के हिसाब से बदल जाता है। और ये बदलने के पीछे का मूल रीजन देखेंगे, फंडामेंटल रीजन देखेंगे तो यही है कि हमने अस्तित्व जैसा है वैसा नहीं देखा है, समझा है, और जिस भाग को हम नहीं देख पाए, समझ पाए, उसके बारे में कुछ मान लेते हैं। जब मान लेते हैं तो वो मान्यताओं से फिर हमारे निर्णय होने लगते हैं। जब निर्णय होते हैं और अन्यथा होते हैं तो हम परेशान होते हैं। फिर जब परेशान होते हैं और निरंतर सुखपूर्वक जीना भी चाहते हैं तो अपनी परेशानी को दूसरे से भाव पाकर फिर हम कोशिश करते हैं वो परेशानी दूर हो जाए। वो सेट नहीं हो पाता है पूरे प्रोसेस में। जब वो सेट नहीं हो पाता है तो हमारे अंदर क्षोभ उत्पन्न होता है। तो इसलिए स्टेप फोर और फाइव को मिलाकर देखेंगे तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेप है और यहाँ से हमको क्लियर होगा कि हमको सही समझने की आवश्यकता क्यों है। तो इस पर हम लोग काम कर रहे हैं पिछले तीन चार दिन से स्टेप फोर फाइव पर। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल के रूप में लिखा है, मैं फिर से पढ़ देता हूँ, फिर आप लोग का जो ऑब्जर्वेशन होगा स्टेप फोर और फाइव को लेकर।
ऑब्जर्वेशन हमको अब ये करना है कि हम जो भी निर्णय ले रहे हैं, क्या हर बार हम ये देख रहे हैं ये समझ के आधार पर हुआ है या मान्यता के आधार पर हुआ है। चाहे निर्णय सही हो, चाहे निर्णय सही नहीं हुआ हो, चाहे मेरे में भाव सही बने, चाहे भाव सही नहीं बने, दोनों ही सिचुएशन में क्या हम अपने को हर बार ये पूछ रहे हैं कि ये मेरी मान्यता से हुआ है या समझ से हुआ है। नहीं तो अगर ये पूछेंगे नहीं तो कुछ मान्यता से अगर सही निर्णय हुआ है, उस मान्यता को हम बहुत स्ट्रांगली एक्सेप्ट कर लेंगे, फिर जैसे ही कुछ बाहर बदलेगा फिर दूसरी तरह की मान्यता स्टार्ट हो जाएगी। तो इसलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है कि हर बार मैं जो भी निर्णय ले रहा हूँ, और उसको हम लोग बहुत ही छोटी छोटी घटनाओं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, सामान्य घटनाओं से देखना स्टार्ट कर सकते हैं कि हर बार जब मैं शरीर के साथ इंटरेक्शन कर रहा हूँ, बाहर व्यक्तियों के साथ इंटरेक्शन कर रहा हूँ परस्परता में, मेरे अंदर जो भाव चलता है वो किसी मान्यता के तहत चला है या संबंध की समझ के तहत चला है, वास्तविकताओं को समझने के अर्थ में चला है। तो बहुत सामान्य घटनाओं से इस बात को हम लोग अपने में जितना गहराई से देखेंगे उतना ही हमारे में मान्यताओं को इवैल्यूएशन होगा। तो जैसे मैं छोटे छोटे एग्जाम्पल लिख देता हूँ, उससे देखने में थोड़ा सा हेल्प होगी। और मैं तो इस बात को देखता हूँ कि जितनी सामान्य से सामान्य घटनाओं में हम अपने को देखना शुरू करेंगे, उतना ही हमारा देखने की फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, हमारा अपने ऊपर ध्यान जाना बढ़ेगा। जैसे छोटे छोटे एग्जाम्पल्स हम लोग ले लेते हैं, जैसे घर में कोई किसी का शरीर खराब हो गया है, तबीयत खराब हो गई है, टेम्परेचर बढ़ गया है, अब आप उसके लिए मेडिसिन लेके जाते हैं, पानी लेकर जाते हैं, तो उस समय आप अपने में देख पाते हैं कि नहीं देख पाते हैं कि मेरे में जो भाव बना है जिसके तहत पानी देने का, मेडिसिन देने का विचार बना है, ये के पीछे जो है आधार क्या है, कोई मान्यता आधार है या समझ के साथ मैं संबंध को देखना हूँ वो आधार है, है ना। घर के बाहर कोई जानवर आता है, उसको रोटी देते हैं, या गर्मी का समय है पानी रख दिया, ये किसी मान्यता के तहत भाव बनाए, उससे विचार आया इसलिए व्यवहार किया मैंने, ऐसा रखा है, या मैं उसके साथ संबंध को देख पा रहा हूँ, सहअस्तित्व को देख पा रहा हूँ, संबंध को देख पा रहा हूँ, उस अर्थ में मेरे भाव बनाए, उस अर्थ में विचार फैलाए, उसके तहत मैं ये कर रहा हूँ। तो हर सामान्य से सामान्य घटना में भी अगर इस बात को हम देखने की कोशिश करेंगे कि मेरे में जो भाव बन रहा है, जो मैं निर्णय ले रहा हूँ, इसका आधार क्या है, तो हमारा देखने की शार्पनेस और बढ़ेगी। और जितनी ये देखने की शार्पनेस बढ़ेगी और जितनी बार मैं ये देख पाऊंगा कि सही के अर्थ में यानी कि अस्तित्व के अर्थ में ये भाव बना है इसलिए किया है, या मान्यता से कुछ भाव बना है इसलिए किया है, तो जितनी शार्पनेस से मैं इसको डिफरेंस कर पाऊंगा उतना ही मेरे लिए इजी होगा इस आवश्यकता का बनना कि अब मुझे समझ पे काम करना है, वास्तविकताओं को समझना है। और जितना जितना मैं वास्तविकताओं को समझता जाऊँगा, उतना उतना मेरे में भाव की निश्चितता आती जाएगी। तो भाव की निश्चितता रहेगी तो मेरे में तृप्ति बनी रहेगी। उससे जो विचार फैलेगा उससे भी तृप्ति बनी रहेगी। उससे जब मैं बाहर व्यवहार करूँगा तो सही के अर्थ में हो गई। अब वो कोई स्वीकारेगा कि नहीं स्वीकारेगा, इससे मेरी तृप्ति का डिस्टर्ब होना तय नहीं है, क्योंकि मेरी तृप्ति तो मेरे समझ के साथ जो भाव होना है उससे हो रही है। तो जितना गहराई से हम हर घटना में इसको देख पाएँगे, हर बार इसको हम देखने की कोशिश करेंगे कि मैंने अभी जो निर्णय लिया है इसके पीछे मेरा जो भाव बना था वो सही को समझ के, समझने के साथ जो भाव बना है संबंध के साथ वो है, या किसी मान्यता के तहत मैंने ये किया है। ये एक महत्वपूर्ण स्टेप है इसीलिए, और इसको हम जितना सामान्य घटनाओं में भी देख पाएँगे, मुझे लगता है उतना ही ज़्यादा हमारा देखने की शार्पनेस भी बढ़ेगी और बार-बार हमारा वास्तविकताओं पर ध्यान भी जाएगा। तो जैसे हम कपड़े पहनने जा रहे हैं, शर्ट पहनने जा रहे हैं, उसको देखा जाए ये जो पहनने का मैंने निर्णय लिया है इसका आधार क्या है। तो जैसे मैं शरीर का साथ संबंध को देख पा रहा हूँ, अपने को चैतन्य इकाई जड़ इकाई के अस्तित्व के रूप में देख पा रहा हूँ, और मैं ये देख पा रहा हूँ कि शरीर का प्रोटेक्शन करना मेरी जिम्मेदारी है। इस संयम के भाव के साथ मैं कपड़े को शरीर पर डाल रहा हूँ, या जस्ट एक डेली रूटीन है उससे मेरे अंदर कुछ बैठ गया है, या मान्यता है कपड़े तो पहनने ही पड़ेंगे, ऐसा कुछ करके मैंने पहन लिया अनअवेयरनेस में। तो जितना गहराई से हम इसको हर बार हर इवेंट में अपने में देखेंगे, उतना ही गहराई से हमारा सही की तरफ बार बार ध्यान जाएगा। तो इसीलिए मैं ये कह रहा था कि सामान्य से सामान्य घटनाओं में भी क्या हम इसको देख पा रहे हैं कि मेरे निर्णय का आधार क्या है। समझ के आधार पर है। समझ मतलब अस्तित्व को समझना, इकाइयों को समझना, उसमें चैतन्य इकाई का बाकी इकाइयों के साथ जो संबंध है उसको समझना, इसके आधार पर कुछ निर्णय हो रहा है या किसी मान्यता के आधार पर ही निर्णय हुआ जा रहा है। तो इसको हम जितना देख पाएँगे उतना ही हमारी देखने की शार्पनेस बढ़ेगी, उतना ही हमारा वास्तविकताओं को समझने की आवश्यकता बनेगी, उतना ही हमारा स्लिप कम होगा निर्णय लेते समय। तो इतनी बात हम लोग कर रहे हैं, है ना। अब इस पूरे प्रोसेस में आपका अगर ध्यान गया है, और फिर से मैं बताऊंगा, अभी हम लोग बहुत ही सामान्य इंटरेक्शन, सामान्य घटनाओं में भी ध्यान बना के रख पा रहे हैं कि नहीं रख पा रहे हैं, ये एक महत्वपूर्ण बात है, है ना। नहीं तो हम बहुत कुछ बड़ा सोचते हैं और हमको लगता है जब कोई बड़ी घटना होगी तभी हमारा ध्यान जाता है। लेकिन छोटी-छोटी घटनाओं से अगर स्टार्ट करेंगे, छोटे-छोटे इंटरेक्शन से स्टार्ट करेंगे, तो जो बड़ी चीज़ें होने वाली हैं उसको में भी हम सही से इवेल्युएट कर पाएंगे कि मेरे में क्या चल रहा है। अगर हम सामान्य चीज़ों में अभ्यास नहीं कर रहे हैं, सामान्य घटनाओं में, सामान्य इंटरेक्शन में अभ्यास नहीं कर पा रहे हैं, तो बड़ी घटनाओं में जाकर प्रश्न बन जाता है कि इस समय ये कैसे करेंगे, क्योंकि उस समय अपने में बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं चीज़ें। फिर उस समय जाकर इवेल्युएट करना कि मान्यता से है कि समझ से है, ये एक प्रश्न ही बन के रह जाता है। लेकिन जब सामान्य स्थिति है हमारी और सामान्यतः हम जो इंटरेक्शन कर रहे हैं उसमें हमारा जब ध्यान जाएगा, तब ये बड़ी घटनाओं को हैंडल कर लेना अपने लिए और आसान हो जाता है। उस समय भी ध्यान बना रहे ये और आसान हो जाता है। जी, तो हम लोग देखते हैं।
नमस्ते भैया।
जी।
उम, मेरी कुछ शेयरिंग है, पर आज आपने एक अच्छी बात पे ध्यान दिलाया कि छोटी छोटी घटनाओं जैसे अ, कपड़े चेंज करने वाली घटना हो गई, या इतनी सूक्ष्मता से तो खैर नहीं ध्यान गया था, पर और जगहों पे मेरा ध्यान चला गया था, तो मैंने कुछ लिखा है, मैं वो पढ़ देती हूँ।
जी।
अ, फिर आप बताइएगा कि इसको आगे कैसे करना है।
जी, जी,
तो मैंने लिखा है कि आज विचार, भाव और संस्कार पर विचार कर रही थी तो कई गुत्थियां सुलझी। कोई भी बाहरी परिस्थिति जब अनुकूल नहीं होती तो पहला भरसक प्रयास ये रहता है कि विचारों से उसका समाधान निकाल लें, भाव और संस्कार तक पहुंचते ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल, मैं मेरी डॉटर को यूएचवी का कई, करने के लिए कई बार कह चुकी थी, लेकिन परिस्थितिवश वो नहीं कर पा रही और या चाहे विलिंगली ही नहीं कर रही होगी।
जी।
ऐसे में मेरे भाव ना बिगड़े, उसके लिए विचारों में मैंने बैठाने की कोशिश करती रही कि ठीक है अभी नहीं कर पाएगी, कोई बात नहीं, बिजी है, या बाद में मैंने यही सोच लिया कि ठीक है उसके संस्कार होंगे जब कर लेगी। इस तरीके से मैंने आ, मतलब आ, विचारों में बिठाने की कोशिश करी कि अगर वो नहीं कर रही है तो कोई बात नहीं है। लेकिन ये भी सच है कि अगर बात मान लेती तो भाव कुछ और ही होते, यानी मेरे भाव बाहर की अनुकूलता और विचारों पर निर्भर हैं।
जी।
दूसरी बात कि भाव के पीछे के संस्कार देखूं तो ये संस्कार जो मान्यता पर आधारित हैं कि जब मैं सही बात जो उसके भले के लिए ही कह रही हूँ तो उसको मान लेनी चाहिए।
जी।
जब ऐसा नहीं होता तो भाव भी बिगड़ते हैं और हमारी बात करने के टोन में भी, और ऐसा हुआ भी।
जी।
तो क्या हुआ कि मैं बात तो धीरे धीरे आराम से कर रही थी, लेकिन फिर धीरे धीरे मेरी ना टोन में थोड़ी सी तलखी आ गई, तो दिख गया था कि वो वो ना नाराज हो गई है। मतलब उसकी तरफ से ये हो जाता है कि मैं, म- मेरी अभी सिचुएशन नहीं है, मम्मी समझ क्यों नहीं रही है, और मेरे को ये लगता है कि सब सॉल्व हो जाएगा, पहले ये करके देख लें। तो हालांकि मैं बहुत ज्यादा इम्पोजिंग नहीं होती हूँ, लेकिन लेकिन वो क्या, वही बात है कि अंदर से जो आ रहा होता है वो निकल ही जाता है। तो बात करते समय स्पष्ट हो गया कि मैंने चाहे कितने ही अपने विचारों को व्यवस्थित करने की कोशिश करी, लेकिन मेरे भाव उस तक पहुँच ही गए। ऐसी न जाने कितनी घटनाएँ हैं जो संस्कार को ठीक किए बिना विचारों से ही समाधान करने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन बात बनती नहीं है। तो अगर मैं अपने ओवरऑल जितने भी संस्कार मैं देख पाई बचपन से लेकर के और अभी जो नए बने हैं, तो भावों के पीछे मैं कई जगह अपने संस्कारों को देख पाई और उसमें कुछ संस्कार जो बचपन से बहुत गहरे बने हुए हैं, जिसके तहत मैं लोगों का अवमूल्यन या मैं उनकी उपेक्षा करती हूँ। लाइक जहाँ मैं अ, अ, मेरे को ऐसा लगता है कि दूसरे व्यक्ति से मुझे हर्ट होएगा तो मैं पहले ही उसकी इतनी उपेक्षा कर देती हूँ कि फिर मैं किसी भी फीलिंग के लिए न्यूट्रल हो जाती हूँ, लाइक मैं सेफ हो जाती हूँ फिर उसके बाद में। तो इस तरीके के संस्कार मेरे बने हुए हैं। तो अब मैं ये जानना चाह रही हूँ कि जैसे संस्कार भी दिख गए हैं, लेकिन दिखने के बावजूद ऐसा तो नहीं हो रहा कि भाव में परिवर्तन हो गया हो वो संस्कार को देख करके। तो भाव में जो परिवर्तन होएगा वो दोबारा मतलब विचार ही के लेवल से जाकर के फिर हम उसको करेक्ट करेंगे, वही प्रोसेस रहेगा क्या, मतलब संस्कारों को बार बार देखने का? जैसे ये तो मैंने अपनी एग्जांपल अपनी डॉटर के साथ में दिया, पर अदरवाइज रैंडम जो कन्वर्सेशन मेरा लोगों के साथ में होता है, जहाँ मैं ये देख पाती हूँ कि मैं उनके साथ में संबंध को बहुत गहरे तक मैं महसूस ही नहीं करती, मैं उनके साथ में न्यूट्रल भी रहती हूँ, किसी तरीके का कोई भाव नहीं होता, तो वहाँ पे भाव कैसे जनरेट होंगे, क्योंकि ऐसा कोई गहरा संस्कार भी नहीं है और भाव भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, न्यूट्रल है। ये एक बात हुई। और दूसरी बात जो अ, ये था कि मैंने अप, अभी अपने बेटे के साथ में अ, काफी स्ट्रगल के साथ बाद में एक भाव बिल्कुल एस्टैब्लिश हो गया एक तरीके से, मुझे ऐसा लगता है। जो भाव था वो स्नेह यानी निर्विरोधिता वाला भाव, वो मैं एस्टैब्लिश कर पाई हूँ और उस बात को एक डेढ़ महीना हो गया है और इस एक डेढ़ महीने के दौरान में आ, कोई और अप्रिय घटना नहीं हुई है, तो मेरे को ऐसा लगता है कि शायद वो भाव थोड़ा स्थिर हुआ होगा। अब कोई प्रतिकूल परिस्थिति आएगी तब पता चलेगा कि स्थिर हुआ कि नहीं हुआ। तो मैं ये जानना चाह रही थी, शायद हो सकता है कि ये आगे का प्रोसेस होगा कि अब संस्कार भी दिख गए और भी गहरे देख लेंगे, संस्कार से अब भाव कैसे एस्टेब्लिश होंगे। जी भैया।
जी जी, तो अच्छी बात है कि आप बहुत ही हर इंटरेक्शन में, है ना, अपने को देख रही हैं, उसको लिख रही हैं, एक्सप्रेस भी कर पा रही हैं, बहुत अच्छी बात है। और इस एक्सरसाइज से हम सब इस बात तक को तो देख ही पा रहे हैं अब कि हमारे संस्कार तो अन्यथा बन ही गए, है ना, भले हमको ना पता चला हो लेकिन बन तो गए हैं। तो एक एक करके मैं जितना ध्यान है आपकी बातों को उनको एड्रेस करता चलता हूँ, फिर कम पड़ जाएगा तो आप बताइएगा, है ना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें उसमें आ गई हैं। तो देखिए, अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं ना स्टेप फाइव में, कि पूरे अस्तित्व को देख पाना, उस अस्तित्व में अस्तित्व है इसको देख पाना, उस अस्तित्व के अकॉर्डिंग भाव विचार रख पाना, उसके साथ भाव और विचार को रख पाना, देख पाना, इतना काम अगर नहीं होता है ना, तो हम पूरे अस्तित्व में जो इकाइयों से हमारा जो संबंध है उसको हम ठीक से देख नहीं पाते हैं। और ये इकाइयाँ भी हैं और हम भी हैं और हमारा संबंध भी है, इस बात को स्पष्टता से नहीं देख पाते हैं। तो हम कहीं ना कहीं अपना अधिमूल्यन कर लेते हैं। और जब हम अपना अधिमूल्यन करेंगे, ओवर एवेल्यूशन करेंगे, तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि जो साथ में रह रहा है उसका हम अवमूल्यन करेंगे, अवमूल्यन करेंगे, अवमूल्यन करेंगे, अंडर एवेल्यूशन या अदरवाइज एवेल्यूशन, है ना। तो अगर हमने ठीक से सब बातों को नहीं समझा है तो हम मोस्ट प्रॉब्ली ज़्यादातर समय या तो दूसरे का ओवर एवेल्यूशन कर देंगे या अपना ओवर एवेल्यूशन करेंगे। तो जब अपना ओवर एवेल्यूशन करेंगे दूसरे का अंडर करेंगे, जब अपना अंडर करेंगे दूसरे का ओवर करेंगे, ये चलता रहता है। तो बेस में देखेंगे, संस्कारों के रूप में जाके देखेंगे तो क्या हो रहा है, हम ये नहीं देख पा रहे हैं कि हर इकाई जो मेरे साथ है, चाहे जड़ इकाई हो चाहे चैतन्य इकाई हो, वो मेरे साथ संबंध में है और संबंध में है और एक नियम के तहत चल रहा है। जड़ इकाई एक नियम के तहत चल रही है, चैतन्य इकाई अपने संस्कारों के तहत चल रही है। इस बात को हम नहीं देख पाते हैं तो हम अपना अधिमूल्यन करके दूसरे को हर चीज़ कन्विंस कर देना चाहते हैं, तो इससे हमारे में परेशानी जनरेट होती रहती है, है ना। तो आप जो भी बेटी की बात करी थी उसी को कॉन्टेक्स्ट में मैं बात कर, कर रहा हूँ कि उसका भी ध्यान यूएचपी पे ही चला जाए, वो भी इस बात को समझ जाए। इसको थोड़ा हमें सही से देखना पड़ेगा। उसका ध्यान यूएचपी पे चला जाए ये महत्वपूर्ण बात है कि उसका ध्यान वास्तविकताओं पे चला जाए ये महत्वपूर्ण बात है। तो अगर वास्तविकताओं पे चला जाए ये हमारा बना रहेगा कंसर्न, तो यूएचपी के कंटेंट से नहीं जाएगा तो किसी और तरीके से चला जा सकता है, है ना। अब उसमें प्रॉब्लम ये है कि हम इसी बात पे चले आते हैं कि जब कोई व्यक्ति यही पूरी बात सुनेगा तभी उसका ध्यान जाएगा, और फिर ध्यान जाने की स्थिति उसमें है भी कि नहीं है भी, उसको भी हम ठीक से वैल्यूएट नहीं करते हैं। तो इस पूरे के कॉम्बिनेशन में, है ना, फिर हमारे में परेशानी जनरेट होती है। तो इम्पॉर्टेंट बात यह है कि उसका वास्तविकताओं पर ध्यान चला जाए। वास्तविकताओं पर ध्यान जाने के लिए ये भी एक मीडियम है और भी मीडियम है, तो इससे नहीं जाएगा तो किसी और से जा सकता है। इतना स्कोप बना के रखेंगे तो फिर ये वाला झंझट नहीं फंसेगा कि ये सुन क्यों नहीं रहा है, ये सेशन क्यों नहीं अटेंड करते हैं, ये वाला झंझट नहीं रहेगा, है ना। उतना स्कोप हमें बना के रखेंगे तो उसके पीछे अगर जाके देखेंगे, जो आपका मूल प्रश्न है कि ये जो भाव बार बार बन जा रहा है, है ना, संस्कार को तो हम देख पा रहे हैं, अब इसको कैसे भाव को ठीक करेंगे, उसी के लिए हम लोग स्टेप फाइव पर बात कर रहे थे कि जितना जितना हमारा वास्तविकताओं पर ध्यान जाएगा उतना उतना हमारी मान्यताएँ इवेल्युएट होंगी, और जितनी हमारी मान्यताएँ इवेल्युएट होंगी उतने में भाव सही बनना एक सहज बात हो जाएगी। तो जैसे जब अभी हम बात करते हैं बच्चे से, किसी भी व्यक्ति से, तो वो चैतन्य इकाई है, इस बात का ध्यान मेरे में बना रहता है या वो केवल शरीर ही है, इस पर ध्यान बना रहता है। तो मैं जो कम्युनिकेशन कर रहा हूँ, मेरे साथ जो भाव का एक्सचेंज होना है वो चैतन्य इकाई के साथ हो रहा है, शरीर के साथ नहीं हो रहा है। ये ध्यान बना रहता है कि नहीं। फिर उस चैतन्य इकाई को देखेंगे जिससे मैं बात कर रहा हूँ, उस चैतन्य इकाई में भी समझने का पोटेंशियल है, इस बात पर ध्यान बना रहता है कि नहीं। वो भी समझ सकता है, इस बात पर ध्यान बना रहता है कि नहीं। इतने स्कोप के साथ उसके संस्कारों की एक अभी एक स्थिति है, है ना, जो उसके लिए ऑब्स्टिकल बन जाते हैं वास्तविकताओं को ध्यान देने में। इतना अगर ध्यान बना रहेगा तो हमारे लिए जो उसका भाव बनेगा वो अन्यथा नहीं बनेगा। लेकिन अगर ये सब बातें, ये सब वास्तविकताएं ध्यान में नहीं आएंगी तो हमारा ध्यान इस पर जाता है कि मेरी बात सुनेगा कि नहीं सुनेगा, है ना? और जब नहीं सुन रहा होता है तो फिर अन्यथा भाव चला जाता है। उस समय अगर इस बात का स्मरण बना रहे कि मैं भी चैतन्य इकाई हूँ, ये भी चैतन्य इकाई है, और जो समझने का काम होना है वो चैतन्य इकाई में होना है, और चैतन्य इकाई में समझने का काम तो स्नेह के भाव से ही हो सकता है, है ना, और उसमें समझने का पोटेंशियल बना ही हुआ है। अब ये सब बातें उस समय ध्यान रहेंगी तो हमारा भाव स्थिर रह पाएगा। अगर इतनी वास्तविकताएं उस समय ध्यान में नहीं आती हैं हमारे, है ना, जब कंटेंट सुनते हैं तब तो बना रहता है, लेकिन जब इंटरेक्शन करने जाते हैं तो उस समय ध्यान में नहीं बना रहता है, तो फिर हमारा जो निर्णय होता है फिर वो मान्यताओं से हो जाता है, और जब मान्यताओं से होता है तो फिर तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि मान्यताएं क्या हैं ये तो अभी हमको भी बहुत अवेयरनेस से नहीं देख पाते हैं, तो इसलिए किसी भी पक्ष में निर्णय हो जाता है। तो जो आपका मूल प्रश्न था कि कैसे ये संस्कार तो दिख रहा है, कैसे अब ये सही भाव के अर्थ में जाएगा, तो उसी के लिए हर बार वास्तविकता पर ध्यान देने की आवश्यकता है हमको। तो जितनी बार इन प्रस्ताव को हम सामान्य घटनाओं में भी देखना चालू करेंगे, उतनी बार हम में जो मान्यता ट्रिगर होगी उसको हम ठीक से एवेल्युएट कर पाएंगे, क्योंकि ध्यान बना हुआ है मेरा। जैसे जैसे एवेल्युएट करेंगे वो लूज होंगी, लूज होंगी तो स्थिरता की तरफ हम बढ़ेंगे। ये एक रास्ता मुझे दिखता है दीदी। बताइए इतनी बात ठीक है या आपको लगता है कुछ कम है अभी?
नहीं भैया, ये बात अ, मेरे को अब लग रही है कि अ, मतलब कॉन्स्टेंटली ये ध्यान में रहे, है ना।
जी
मतलब इतना कॉन्स्टेंटली मैंने नहीं किया पहले, जैसे ट्राई करके छोड़ दिया।
जी जी
मतलब जैसे कि अच्छा मानव संबंध दिख रहा है क्या, तो एक आध दो थोड़ी देर तो दिखता है, फिर उसके बाद में फ्री हो जाता, नहीं दिखाई दे रहा मुझे तो, है ना। मतलब ऐसा वाला करके, मतलब म- नहीं दिख रहा मुझे तो मानव, है ना, मतलब रैंडम में भी, मतलब विरोध का भाव है तब तो फिर बात ही गई, लेकिन विरोध का नहीं भी है तो भी अ, मतलब इट इज लाइक, मतलब ऐसा लगता है कि नहीं, नहीं देखना मुझे, ऐसा वाला सा फील आ जाता है।
जी
लेकिन ये बात वो संबंध शायद मुझे लग रहा है कि एक स्टेप और आगे है।
हम्म,
उसके पहले वाला स्टेप जो आपने कहा कि वो भी मेरी तरह एक चैतन्य इकाई है, और बस यहीं तक छोड़ दूं, उसके आगे का इरिटेशन वगैरह वो सब छोड़ दूं, यहीं तक देख लूं कि ये भी एक चैतन्य इकाई है और मैं एक चैतन्य, मैं चैतन्य दूसरी चैतन्य इकाई के साथ में इंटरेक्ट कर रही हूँ। तो आई थिंक यहाँ से शायद कुछ, कुछ भावों में शिफ्ट आ सकता है, ये मैं महसूस कर पा रही हूँ। हाँ जी भैया, थैंक यू सो मच.
तो चैतन्य इकाई है और उसमें भी समझने का पोटेंशियल है, वो भी वास्तविकता को देख सकता है, इसमें पोटेंशियल है, है ना।
जी।
अभी क्या है, जब हम इंटरेक्शन करने जाते हैं तो बहुत सारा पास्ट बिहेवियर बैकग्राउंड में आ जाता है, फिर हम भूल जाते हैं चैतन्य इकाई और जड़ इकाई सब।
नहीं वो जी। हाँ।
जैसे आप देखिए, जैसे जैसे उस व्यक्ति के बारे में ध्यान जाएगा जिससे आपको बात करनी है, पहले उसका पास्ट बिहेवियर आपके ऊपर हावी हो जाएगा,
जी।
फिर उससे कोई मान्यता ट्रिगर हो जाती है, उससे भाव बन जाता है, उससे विचार में फैल जाता है, तो उस समय ध्यान नहीं जाता है हमारा कि चैतन्य इकाई है, शरीर जड़ इकाई है, इसमें भी समझने का पोटेंशियल है। उस समय तो जो एक्टिवेट हो गया है ना, वो हमको डोमिनेट कर देता है,
जी भैया। हाँ, और ये जो होमवर्क किया है ये इतना इतना कम इसका फोर्स रहता है ए, कि वो संस्कार वाला तो इसको मतलब बिल्कुल ही ओवर रूल कर देता है।
है ना। तो इसीलिए सही बात है जी।
जी जी भैया।
हाँ, इसीलिए मैं अभी बोल रहा था कि हम लोग को बहुत सामान्य घटनाओं में भी ध्यान देना है,
हम्म।
तब हमारा अभ्यास बनेगा सही को देखने का।
हाँ।
अगर हम सामान्य घटनाओं में नहीं देख रहे हैं और सीधे ऊपर से स्टार्ट करते हैं अनुभव चिंतन बोध से, और सामान्य घटनाओं में हमारा ध्यान नहीं जा रहा है, तो विचार में तो खूब अच्छे से फैल जाता है चीज़ें,
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन क्योंकि उसको हम सामान्य घटनाओं में देख नहीं रहे हैं, देख के मूल्यांकित नहीं कर रहे हैं, तो भाव के लेवल पर परिमार्जन नहीं बंद होता है। फिर वो प्रश्न बना रहता है कि प्रपोजल तो हमें पूरा समझ में आ गया है, लेकिन जब निर्णय ले रहे हैं तो अन्यथा हो जाता है।
हाँ भैया, ये क्या डिफरेंस है विचार में फैलना और अनुभव या दृष्टापद से देखना, ये मैं नहीं समझी हूँ, क्योंकि अ, मैं ये तो देख पाई कि विचारों में फैलाने के बावजूद भी अभी जो हम काम कर रहे हैं ये विचारों में ही तो कर रहे हैं।
जी, यही तो, इसी का तो मैं आंसर दे रहा था दीदी अभी कि प्रपोजल सुनते सुनते विचारों में तो खूब फैल गए,
जी। हाँ। जी।
है ना। अब विचारों में फैल गए यहाँ तक ठीक है, लेकिन जब हम सामान्य इंटरेक्शन कर रहे हैं उस समय हमको वास्तविकता को ध्यान में रख के कर रहे हैं कि नहीं करना, इस पर ध्यान जाता ही नहीं है।
अच्छा अच्छा, उसको आप अ, वो कह रहे हैं, मैं सोच रही, मैं उसको भी विचारों में ही सोच रही थी, क्योंकि वो भी मैं ऑब्जर्वेशन जो कर रही हूँ वो तो विचारों से ही जा रहा है, इसलिए मैं सोच रही थी कि वो भी विचारों में ही फैलना है। मतलब हम जो समझ रहे हैं प्रपोजल वो विचारों में फैलना है, लेकिन मैं अगर खुद से ऑब्जर्व करके हर चीज को देख रही हूँ तो वो एक हायर लेवल से है, ऐसा क्या?
नहीं नहीं, रुकिए, मैं फिर से बोल देता हूँ।
जी भैया।
अगर पूरे प्रस्ताव को देखेंगे है ना। पूरा प्रस्ताव जो कह रहा है वो स्वयं से लेकर अस्तित्व तक की हारमोनी की बात कर रहा है, और उस हारमोनी को समझ के भागीदारी होने लगे बड़ी व्यवस्था में, इसकी बात हो रही है।
जी। हम्म।
यहाँ तक ठीक है।
जी।
अब हम पूरा प्रस्ताव सुन ले रहे हैं, है ना।
जी।
नौ भाव हमको हमने सुन लिए हैं, उसकी शिष्ट मूल भी सुन लिए हैं, शून्य के बारे में भी सुन लिया है, चैतन्य इकाई के बारे में भी सुन लिया है, ये सब सुन लिया है।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ
अब ये विचारों में फैल गया अच्छे से,
जी। हम्म हम्म।
है ना। अब इसमें एक प्रपोजल ये भी दिया जा रहा है कि मेरे में देखने का पोटेंशियल है, ये भी विचारों में आ गया है,
जी।
लेकिन मैं देख पा रहा हूँ इस पर ध्यान जा रहा है कि नहीं जा रहा है। पोटेंशियल तो है, ये फैल गया है, संबंध है ये फैल गया है, हर इकाई का हर इकाई संबंध ये भी आ गया है विचारों में। अब जब मैं अपने को देख रहा हूँ तो मुझे वो पोटेंशियल मेरे में है, इस पर ध्यान जा रहा है कि नहीं जा रहा है।
जी।
जब मैं इंटरेक्शन कर रहा हूँ तो वो जो संबंध के जो भाव है उस पर ध्यान जा रहा है कि नहीं जा रहा है, ये ध्यान जा रहा है कि नहीं जा रहा है।
अच्छा
विचारों में फैलने का अलग बात है, विचारों में तो बहुत सारी चीजें फैली रहती हैं,
अच्छा अच्छा, ठीक ठीक, ये फर्क है, ठीक है।
है ना।
हाँ जी हाँ।
हाँ, हम ध्यान दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं कि मेरे में भी पोटेंशियल है, उसी को देखेंगे तो हम स्टेप वन से स्टार्ट कर रहे हैं
जी भैया।
कि कि पहले तो ये ध्यान जाए कि कुछ चल रहा है तो दिखेगा, तो बहुत सारी चीजें चल रही हैं, ये प्रपोजल भी चल रहा है और बाकी जो जमा किया है वो भी चल रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
फिर इस प्रपोजल में ये एक प्रपोजल है कि हमको अपने को देखने का पोटेंशियल है। अब ये केवल विचार में फैला हुआ है कि देखने का पोटेंशियल है, या हम देखते समय इस बात को देख पा रहे हैं कि देखो मेरे में पोटेंशियल है और उस पोटेंशियल से मैं चीज़ों को देख रहा हूँ। इस बात को हम कभी भी देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं, ये एक महत्वपूर्ण बात है। ऐसा ना हो वो भी एक प्रपोजल बन के रह जाए कि देखने का भी पोटेंशियल है, देख भी सकते हैं, अवेयरनेस फैलानी है। अगर सब विचारों में ही रह गया, अभ्यास में नहीं आया है, अभ्यास करते समय हमारा ध्यान नहीं गया है, तो वो गैप बना रहता है फिर।
हाँ हाँ। हाँ जी भैया, ये अब क्लियर हो गया, क्योंकि अदरवाइज मैं सोच रही थी कि ये भी तो विचारों के थ्रू ही हम जाएँगे तो ये कैसे होएगा, लेकिन ये एक ऑब्जर्वेशन, डीप ऑब्जर्वेशन अपने अंदर चलेगा तो वहाँ से शिफ्टिंग होएगी।
जी।
जी भैया।
सामान्यतः ऐसा होता है कि ये प्रपोजल को सुन लेने पर हमको लगता है कि हमारा ध्यान चला गया है, लेकिन ध्यान देने की प्रक्रिया इससे भी गहरी है।
हम्म हम्म।
प्रपोजल आ गया ये एक बात है, लेकिन ध्यान देने की प्रक्रिया जो है इससे भी गहरी है।
बिल्कुल।
फिर ध्यान देने वाला जो है, यानी कि जो हमारा पोटेंशियल है उसमें, उसको देख पाना ये उससे भी गहरी बात है। जी, तो हम लोग इसीलिए मैं बोल रहा था कि सामान्य से सामान्य घटनाओं से स्टार्ट करें, तब वो अन्यथा वाला जो सिनेरियो आ जाते हैं ना वो कम होने लगेंगे। अभी हम लोग सामान्य घटनाओं पे ध्यान नहीं देते हैं, किसी बड़ी चीज़ पे ही ध्यान जाता है, या किसी को बता रहे होते हैं,
हाँ भैया, जब भाव बिगड़ ही जाते हैं। हाँ।
नहीं, या तो बिगड़ जाता है तब ध्यान जाता है कि हमको, या फिर जब हम दूसरों को बता रहे होते हैं तो पूरे प्रस्ताव को बड़े है ना, आराम से बता रहे होते हैं, बता रहे होते हैं, लेकिन बताते समय भी अपना ध्यान जा रहा है कि नहीं जा रहा है, है ना?
हाँ। हम्म
तो केवल प्रस्ताव बता रहे हैं या प्रस्ताव के थ्रू वास्तविकता पर हमारा ध्यान जा रहा है और दूसरे को वास्तविकता पर ध्यान दिला रहे हैं। प्रस्ताव तो वास्तविकता पर ध्यान देने के लिए एक मीडियम जैसा है,
हम्म हम्म हम्म।
है ना। तो जैसा जब मैं बोल रहा हूँ चैतन्य इकाई है, जड़ इकाई है, ये एक प्रस्ताव है, लेकिन हम और क्या करें कि हमारा इस पर ध्यान जाए कि हम चैतन्य इकाई है।
जी जी। हम्म।
जब हम दूसरे को बता रहे हैं तो केवल इतना ही बता रहे हैं कि तुम चैतन्य इकाई हो, जड़ इकाई हो, या उसका हेल्प कर पा रहे हैं कि तुम चैतन्य इकाई हो, तुम देख भी पाओ उसको।
हम्म। हम्म।
ये देखने वाले पार्ट को ना हम अंडर इवेल्यूशन कर देते हैं। प्रस्ताव को सुनना और दूसरों को बताना, इसका हम ओवर इवेल्यूशन कर देते हैं, है ना। तो सुनने सुनाने वाले कार्यक्रम का हम ओवर इवेल्यूशन करके रखते हैं, देखने वाले काम का हम बहुत कम नीचे रखते हैं,
हम्म हम्म।
जबकि देखने वाले काम को और गहरा करना है,
जी जी भैया।
है ना। तो हर पल हर क्षण उसको देखते रहना है। सोने जा रहे हैं तो अपने से पूछिए शरीर सो रहा है कि मैं सो रहा हूँ। खाना बना रहे हैं बच्चों के लिए तो अपने से पूछिए कि ये स्नेह के भाव के साथ बन रहा है या ऐसे डेली रूटीन चलता है उसी के तहत बन जा रहा है। या हमने मान लिया हमारे बच्चे हैं, खाना खिलाना है, इनको बड़ा करना है, इस मान्यता के तहत चल रहा है, या परिवार में हम चैतन्य इकाई और जड़ इकाई के रूप में देख रहे हैं, अब दूसरे का जो शरीर है उसकी नर्चरिंग प्रोटेक्शन करना है, ममता के भाव के साथ मैं खाना बना रही हूँ।
हम्म।
अब ये छोटी-छोटी घटनाओं पे हमारा ध्यान जाना चाहिए, है ना। बच्चा पानी लेकर आ रहा है आपके लिए तो हमारा ध्यान जाना चाहिए, ममता के भाव के साथ ये पानी लेकर आया है या ये भी किसी मान्यता से ही चल रहा है, फिर उसका ध्यान दिलाएंगे। तो ये छोटी-छोटी बातों पर जब ध्यान जाएगा ना, तो वो जो अदरवाइज सिचुएशन आ जाती है उसमें हम बैलेंस बना पाएंगे। नहीं तो वो अदरवाइज सिचुएशन में जब जाते हैं तभी ध्यान आता है हमको।
हाँ हाँ, ये तो है।
जी
जी भैया, बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्ते दीदी।
जी नमस्ते गोपाल भैया, बहुत ही सही, मतलब आज जो आपने पॉइंट रखा है एकदम सिंपल बात देखने का, उस पर से ही मुझे याद आया।
जी।
मैं दो तीन दिन से जो काम कर रहा हूँ, मैं पंद्रह दिन कॉलेज में नहीं था और मुझे नेचर प्रोटेक्शन पौधे लगाता हूँ, तो जो अभी दो तीन साल वाले जो पौधे हैं, अभी पंद्रह दिन से काफी गर्मी है इधर, तो मैं किसी को काम सौंप के गया था और अभी वापस आके परसों मैंने देखा, छुट्टी के दिन जाके सवेरे मैं काम करता हूँ, तो हालत वो पौधों की ऐसी हो गई थी कि अगर उस दिन मैं वाटरिंग नहीं करता तो वो जरूर पौधे आगे पनप नहीं पाते थे।
जी। जी। हम्म। जी।
तो मैंने ये देखा कि मैं पहले वाला अगर होता, अभी मेरा तीसरा चौथा साइकिल है, तो एकदम इरिटेट होके उन लोगों के ऊपर, सोलह लोग मेरे अंडर काम करते हैं जिनको मैं काम देता हूँ, मैं भी खुद करता हूँ।
जी जी।
तो मैंने बिना भाव बिगड़े खुद खड़ा रह के सवेरे सात बजे से ग्यारह बजे तक के सभी उनकी चेन बना के बकेट से पूरा पानी डाल दिया और अच्छे भाव से किया, और उनको भी ये एहसास दिलाया कि आपकी कोई गलती नहीं है, आपको बताने वाला नहीं था इसलिए आप डाल नहीं पाए।
जी जी।
अभी तो उसमें से कुछ लोग तैयार होके बोल रहे सर चिंता ना करें, एक आधा अगर चला भी गया जल भी गया तो हम अपने यहाँ का लाके या आम की गुठली डाल के कोई, तो ये भाव से जो आपने बताया ना, कि मतलब भाव से मतलब अब हम जितना जितना अंदर देखने रहेंगे छोटी छोटी चीज से भी अपना भाव मतलब उभर सकता है और इसमें इरिटेशन आना अभी धीरे धीरे कम हो रहा है ऑलमोस्ट पूरा तो नहीं हुआ है लेकिन मोर देन सिक्सटी सेवेंटी परसेंट हम सुधर रहे हैं ऐसा मुझे लग रहा है।
जी। जी।
जी भैया इतना ही मुझे कहना था। प्लीज थैंक यू
जी बहुत ही बढ़िया बात है। तो देखिए एक महत्वपूर्ण बात है जो आपने शेयर की है, है ना, कि अगर हम भाव को प्रायोरिटी पर रखते हैं, है ना, तो बहुत सारी चीज़ों में बैलेंस बना रहता है।
जी। जी।
नहीं तो क्या है, हम कभी जड़ इकाई का ओवर एवोल्यूशन कर देते हैं, चैतन्य इकाई का अंडर एवोल्यूशन कर देते हैं।
बिल्कुल।
कभी चैतन्य इकाई का ओवर एवोल्यूशन कर देते हैं, जड़ इकाई का अंडर एवोल्यूशन कर देते हैं। वो अपने में स्थिरता नहीं रहती है अगर वो हम समझ के साथ नहीं चल रहे हैं, है ना। तो कभी कुछ चीज़ों के लिए चैतन्य इकाई को बिल्कुल उसका अवमूल्यन कर देंगे, अवमूल्यन कर देंगे। कभी चैतन्य इकाई को ऊपर रख के जड़ इकाई का अवमूल्यन या अवमूल्यन कर देते हैं। लेकिन अगर संबंध देखते हुए, है ना, हमारे में जो भाव इंश्योर होते हैं उससे फिर हर किसी का हम राइट इवोल्यूशन कर पाएँगे।
हाँ हाँ हाँ। जी।
चैतन्य इकाई का भी राइट इवोल्यूशन कर पाएँगे, जड़ इकाई का भी राइट इवोल्यूशन कर पाएँगे, और अपने में स्थिरता बनी रहती है।
बिल्कुल। थैंक यू हाँ तो धीरे धीरे ये हो रहा है और ये ऐसा अभी हम ये भूल गए कि दूसरे ने करना चाहिए।
है ना भैया?
नहीं वो गलती हमारी है। हमने उसको अपना कॉम्पिटेंस नहीं था और हमने दूसरे का कॉम्पिटेंस बढ़ा के नहीं रखा या उसको बराबर इंस्ट्रक्शन नहीं दिए इसलिए ऐसा हो गया। अदरवाइज वो तो करने के लिए तैयार है। ये गलती मेरी है कि मैंने ध्यान नहीं दिया भले मैं बाहर था। तो ऐसा समझ के करो तो वो उसमें भाव बिगड़ते नहीं भैया ये मैं देख रहा हूँ। जो कुछ भी हुआ वो मेरे कारण ही हुआ है। किसी की गलती नहीं है और काम उन्हीं से कराना है और उन्हीं का कॉम्पिटेंस बढ़ाना है। इतना तो मैं समझ रहा हूँ भैया। जी भैया ठीक चल रहा है?
जी। हाँ, उसमें बस मैं एक लाइन ऐड कर दूँ कि काम उनसे कराना है, ये एक भाग है।
बिल्कुल प्लीज़। हाँ हाँ
उनका भी ध्यान
हाँ।
संबंध पे चला जाए, प्रकृति के साथ भी और मेरे साथ भी।
जी जी जी।
एक बार ध्यान उनका संबंध पे चला जाएगा, फिर प्रकृति के लिए जो जिम्मेदारी है उसका आना सहज हो जाएगा,
जी।
है ना। तो काम कराते कराते हम इस बात पे भी ध्यान बना के रखें कि उनका भी प्रकृति के साथ संबंध है, उस पर भी उनका ध्यान चला जाए, फिर आपको इतना हर बार ध्यान रखने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। वो तो ध्यान देने की बात है ना भैया।
बिल्कुल बस बस बस।
जैसे आप देखिए, छोटा सा मैं एग्जांपल देता हूँ।
जी।
जैसे आप देखेंगे कि बाहर वो पौधे बेचने वाले लोग निकलते हैं ना, जो पौधे बेचते हैं मेट्रो सिटीज में जनरली,
जी। जी जी सभी तरफ़ है। हाँ हाँ।
है ना, सभी तरह में होते हैं। तो मैं इस बात का एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि कैसे जब हम संबंध को स्वीकार लेते हैं तो हम उनके लिए करने लगते हैं, नहीं स्वीकारते हैं तो नहीं करते हैं, कितना भी ध्यान दिलाया जाए।
जी।
तो उसी का मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ।
हम्म
तो आप देखेंगे, हम मैं तो मेट्रो सिटीज़ में देखता हूँ, शहर में, मैं गाजियाबाद में हूँ, अपार्टमेंट सिस्टम है।
जी। हम्म हम्म हम्म,
अब आप ग्राउंड फ्लोर से ऊपर तक जाएँगे तो कई पौधे सीढ़ियों पर रखे रहते हैं गमलों के साथ में,
जी। बिल्कुल।
है ना।
जी।
अब एक आठवें फ्लोर पर बैठा हुआ व्यक्ति है, नीचे से सात फ्लोर क्रॉस करके ऊपर जा रहा है और करीब बीस गमले सामने से निकल गए होंगे।
हम्म क्रॉस करके जा रहा है, बराबर, बिल्कुल।
हाँ, क्रॉस करके जा रहा है वो। अभी बाहर एक गमले वाला आया है, पौधे बेच रहा है, उसको वो सौ रुपए देता है और एक पौधा लेता है।
हाँ हाँ। हाँ, हाँ, जी
अब सौ रुपए देता है, उसको लगता है अब ये मेरा पौधा है, अब ये मेरा है, तो अब उसकी नर्चरिंग करने लगता है वो।
जी जी बिल्कुल बहुत। हाँ हाँ हाँ, जी।
इधर से बीज क्रॉस करके गया है पौधे, उस पर ध्यान नहीं गया है।
उसकी तरफ ध्यान नहीं है, सूख रहा अपने बॉटल का पानी नहीं डालेगा, करेक्ट है, बहुत सही।
हाँ हाँ।
<laughs>
अब ये दिख जाए कि वो भी मेरे ही है, मेरे संबंध में ही है, मेरे साथी हैं अस्तित्व में, तो उस पर भी ध्यान चला जाएगा,
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
है ना। लेकिन वो सौ रुपए देते हैं तो मान्यता तहत हमको लगता है अब ये मेरा है, अब मेरा है तो क्या करेंगे, तो निर्वाह करना तो सहज बात है, अब तो करेंगे निर्वाह।
तो हम्म मेरा है, करेक्ट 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 करेक्ट।
वो सब भी मेरे ही है, मेरे साथ हैं, ये दिख जाए, मेरे साथ संबंध में है, तो सब पर ध्यान जा सकता है।
जी जी
अब ये बहुत सहज सी बात है, लेकिन वो मान्यता के तहत हमने किसी को अपना मान लिया है, किसी को अपना नहीं माना है।
बिल्कुल बहुत नहीं माना है, बराबर, करेक्ट।
तो जिनको नहीं माना है उनके लिए बहुत सारा ध्यान दिलाना पड़ता है लोगों को।
हम्म।
जिनको मान लिया है उनके साथ वो पूरा समय लगाते ही हैं फिर। एक एक गमला जो घर में रखा हुआ है उसकी कटिंग भी करते हैं, पानी भी डालते हैं, हर चीज़ ध्यान रखते हैं।
जी जी।
लेकिन जैसे अपने दरवाजे के बाहर निकलते हैं फिर उनको नजर ही नहीं आते हैं कि दस गमले और भी रखे।
<laughs> वो दूसरे का है।
यही तो बात है। <laughs> तो ये अब ये स्थिरता नहीं रहती है उसमें।
करेक्ट।
अब वही अगर हमको अस्तित्व दिख जाए, उसमें इकाइयाँ दिख जाए, उससे संबंध दिख जाए, तो अब क्या है, जहाँ भी पेड़ है वो हमारी साथ संबंध में ही है।
बिल, बिल्कुल बिल्कुल भाई।
अब उसके लिए तो होना ही है, निर्वाह करना है ही एक सहज बात, उसमें क्या हो गया। जी भैया।
जी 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 थैंक यू जी भैया, बहुत अच्छा बताया आपने जी। नमस्ते सभी को, धन्यवाद, नमस्ते।
जी नमस्ते भैया।
यस। तो हाँ नमस्ते।
नमस्ते भैया।
कल का ऐसी बात हुई कि बारिश का मौसम आया है, स्लैब का काम जल्दी करने का था। और पिछले आठ दस दिन से ठेकेदार को मैंने बोल रहा है कि लेबर बढ़ा के जल्दी करके ले लो, और उसके कुछ ना कुछ कारण से लेबर नहीं आ रहे या द- होते और डिले हो रहा है। तो कल यहाँ तक हो गया कि मुझे उसको बोलना बोलता था तो भी याद आता था कि यार ये तो मैं अपने अ, शब्द जो इस्तेमाल कर रहा हूँ आवेश में आके, वो गलत है। फिर वापस विचार में आता था अरे ये मैं उसको अगर प्यार से ही बोल रहा हूँ तो वो तो आगे बढ़ ही नहीं रहा है, उसमें कुछ बदल ही नहीं हो रहा है।
फिर वापिस विचार आता था क्या नहीं उसको प्यार से समझा के देखेंगे, अरे इतने दिन तो हमने वही करते बैठे लेकिन आ- कुछ उसमें तो बदलाव नहीं हो रहा है और उसका इम्पैक्ट पूरा काम के असर हो रहा है और उसके उस बर्ताव के कारण हमारे घर में हमारे घर में सभी लोगों में अनबन होने लगी कि आप लोग इसको बहुत प्यार से चला रहे, इसके लिए वो तो और दो तीन महीने लेट करेगा। तो उस वक्त पे मुझे मन में ये विचार आ रहे थे कि इस इस तरह का जब माहौल तैयार हो जाता है तो खुद के साथ किस तरह से कॉन्वर्सेशन करके खुद को सेटल करके वो काम भी बढ़ जाए और खुद भी सेटल कर गए, इसके लिए मैं थोड़ा ये था कल कंफ्यूज था। इतना ही मन में आता था कि सिर्फ बोलते जाओ खुद में कि जो करने योग्य काम है वो करते रहेंगे, उसको भी समझाएँगे और देखते भी रहेंगे। लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा था कि इसमें कुछ तो मेरी तरफ से मिसिंग है, तो आप उसमें थोड़ा सा गाइड करो मुझे।
जी भैया, देखिए भैया, मुझे तो इसमें ये लगता है कि अभी अगर बाकी लोगों को देखेंगे ना, तो ह्यूमन को ह्यूमन की तरह ट्रीट नहीं करते हैं।
हम्म।
जस्ट काम पूरा हो जाए उसको सेंटर में रखते हैं, संबंध को सेंटर में नहीं रखते हैं, काम को सेंटर में रखते हैं।
हम्म।
तो बहुत सारे जो इस तरह के लोग हैं जो डेली मजदूरी कर रहे हैं, कमा रहे हैं, खा रहे हैं, है ना,
हम्म। हम्म।
तो उनके साथ जो बाकी लोग का व्यवहार है ना, तो उनकी बहुत सारा एक तरह से देखेंगे कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं वो,
हम्म। हम्म।
है ना। अब इस वातावरण में कोई एक ऐसा व्यक्ति आ जाए जो उनसे स्नेह से बात कर रहा है और स्नेह से बात करके कुछ करने को कह रहा है, तो अब उनको जल्दी डाइजेस्ट भी नहीं होता है, है ना।
हम्म।
जैसे तो अब इसमें करना करने की जो बात है वो यही है। एक तो आपका इस बात पर ध्यान गया, ये बहुत अच्छी बात है। आप स्नेह के भाव के साथ, ये भी अच्छी बात है। उनको थोड़ा सा एफर्ट लगा के ना बताना पड़ेगा कि हमारे में स्नेह का भाव है, लेकिन ये काम भी पूरा हो रहा है और हमको इस तरह से करना है कि काम भी हो जाए और तुम्हारी आवश्यकताएँ भी पूरी हो जाए। क्योंकि अभी कोई भाव के साथ बात करता है ना, तो सामने वाला व्यक्ति जो इस तरह के वातावरण में नहीं रहा है, उसको ये डाइजेस्ट करने में ही समय लग जाता है कि ये व्यक्ति इतने भाव से बात कैसे कर रहा है, है ना। तो मुझे लगता है कि उसके उनके साथ बैठ के ना इस बात पे आराम से बात करिए, देखिए काम होना है और इतना काम है, है ना, और मैं भी आराम में हूँ, आप भी आराम में रह के ये काम हो जाए, इसका रास्ता बताना है हमको।
हाँ।
तो आप आराम से बात करेंगे तो निकल आएगा।
लेकिन हमारे घर में हमारे घर में ऐसा हो जाता है कि आप बहुत ही आराम से करते हैं, आपके ये आराम ही सब प्रोजेक्ट डिले करने में का ये हो रहा है। आपका जो बातचीत करने का, आप कुछ पेनाल्टी नहीं लगाते, आप कुछ उनके ऊपर डांटते नहीं है, उनसे नहीं हो रहा है तो आप कुछ करते नहीं है, उसी के कारण वो फायदा उठा रहे, खुद भी लॉस में जा रहे हैं और अपना भी डिले कर रहे हैं।
तो वापिस मुझे भी हाँ हाँ।
हाँ, तो उसमें भैया थोड़ा अलर्ट रहने की जरूरत है। उसमें अलर्ट रहने की जरूरत है कि हम स्नेह के भाव से बात तो कर रहे हैं, है ना, लेकिन दूसरा वाला व्यक्ति उस भाव को समझ के उसको प्रायोरिटी पे ले रहा है कि नहीं ले रहा है।
हम्म। हम्म।
नहीं ले रहा है तो भाव के साथ हमें थोड़ा सा और उनको ध्यान दिलाना पड़ेगा, भैया काम तो होना ही है, ये इतना है ना, और उतनी एबिलिटी भी है, करते ही कर भी रहे हो आप लोग काम।
हम्म। हम्म।
तो दूसरों की समस्या ये नहीं है कि आप भाव के साथ बात कर रहे हैं, दूसरे इस बात से परेशान हो रहे हैं कि जब भाव से क- बात कर रहे हैं तो काम बहुत डिले हो जा रहा है।
हाँ, वही वही उनका कहने का मतलब है कि आप जिस तरह से रह रहे हैं ना, उस तरह से न, दुनियादारी में कामकाज करवाना अ, ये नहीं रहता, मुमकिन नहीं है।
हाँ। जी जी जी।
और जब मैं भी उसमें स्ट्रगल हो जाता हूँ कि वो तो मुझे भी लगता है यार मैं तो जो सुन के बातचीत करके जिस ढंग से करवाना चाहता हूँ उसमें फेल्योर आ जाता है। तो ये हमारा टेक्नोलॉजी हम जो भी सुन रहे हैं कि स्नेहपूर्वक लोगों से काम करवा के लेना, संबंध भी रखना, ये उसकी एक हार है क्या, फिर या हमारे में क्या मिसिंग हो रहा है, इस तरह का द्वंद्व मन में चालू हो जाता है फिर यार ये कहा मैं फंसा।
देखिए हमारे में मिसिंग नहीं हो रहा है, हमारे में मिसिंग नहीं हो रहा है।
हम्म। हम्म।
दूसरे का ध्यान अभी इस पर जा नहीं जा रहा है कि भावपूर्वक कोई कहे और हम जिम्मेदारी पूर्वक काम कर दें।
हम्म। हम्म।
अभी दूसरे का ध्यान इस पर गया नहीं है।
हम्म।
हमारी तरफ से तो हम भाव से चल ही रहे हैं, तो हमारी तरफ से स्लिप नहीं हो रहा है।
तो उस वक्त पे हमारे मन में क्या आना चाहिए, समझो दूसरा भावपूर्वक उसको समझ नहीं रहा है।
उस समय ये आना चाहिए कि अब इनका ध्यान और ठीक से दिलाना है, इनसे बैठ के और ये बात कर लें कि इतनी देर में इतना काम इतनी देर में हो सकता है कि नहीं हो सकता है,
हम्म। हम्म। हम्म।
है ना। वो अपने आराम में रहते सारी बात करेंगे तो लोग सोल्यूशन देने लगते हैं, खुद ही देने लगते हैं। या तो प्रॉब्लम बताएँगे अपनी, इस कारण नहीं हो पा रहा है, या सोल्यूशन बताएँगे।
हम्म। हम्म,
तो एक बार आप फिर से ट्राई करिए, कुछ ना कुछ तो रास्ता निकल जाएगा। उन्हीं से पूछिए।
यस। हाँ नहीं वही <laughs> चलेगा, धन्यवाद।
जी ठीक है भाई। नमस्ते दीदी।
नमस्ते भैया। अ, जी भैया, मेरा अ, इसी स्टेप में जो आप अ, ये बता रहे हैं कि भाव के पीछे मान्यता है या संस्कार है अ, या फिर स्वी- हमने किसी चीज को स्वीकारा हुआ है, तो उसमें डिफरेंस मेरे को क्लियर नहीं हो रहा। जैसे अ, दो इंसिडेंट्स हैं, इवेंट्स हैं, तो उसमें मैंने देखा कि जैसे सिबलिंग है तो सिबलिंग मैंने किसी और टास्क को बोला कि मैं अ, सोचा कि मैं ये पहले कर लेती हूँ, पाँच मिनट ही लगेंगे, बट उसने आके ऐसे हफड़ा दफड़ी में बोला कि नहीं ये मेरा काम पहले होना चाहिए। तो जैसे उस सिचुएशन में मेरे को एकदम से गुस्सा आ गया, तो मैंने मतलब जैसे गेट को पटक के ऐसे बंद किया और स्विच को इतनी जोर से ऑन किया। तो अ, उस टाइम पे मैं उसका टास्क पहले किया बट गुस्से में किया। तो गुस्से में एक, अ, मेरे एकदम से ध्यान में अ, ये बात गई कि मैं गुस्सा की इस वे में क्यों रिएक्ट कर रही हूँ और ये सिचुएशन ऐसे, इसमें सही गलत कौन है, ये पहले इमीडिएट थॉट्स आए। फिर उसके बाद आफ्टर थॉट्स उसमें जब मैं ये सोच रही थी तो उसका क्या रिजल्ट हुआ कि जो नेक्स्ट रिएक्शन हो सकता था कि बोलने का, वो बोलना अ, रह गया क्योंकि मैं अपने अंदर ये सारे थॉट्स में अ, ध्यान दे रही थी, तो वो बोलने का जो रिएक्शन हो सकता था वो टल गया। तो आफ्टर थॉट्स में ये हुआ कि मैंने अपने टास्क को प्रायोरिटी में रखा हुआ था और उसने अपने टास्क को, तो जब उसने मेरे को इंटरप्ट किया मेरे टास्क में तो मेरे को एकदम से गुस्सा आ गया। तो इसमें अब मैंने इसको मानना हुआ है अपने टास्क को प्रायोरिटी या मैंने स्वीकार किया हुआ है, मतलब ये चीज मेरे को डिफरेंस क्लियर नहीं हुआ। सेम सेम ऐसी सिचुएशन दोबारा हुई कि जिसमें मैं उसमें ऐसी टाइम रिलेटेड कोई वो नहीं था, उसमें मैं ऑलरेडी टास्क कर रही थी, तो उसने बीच में आके टोका कि पहले ये कर ले। मैंने बोला कि अभी मेरा अभी मैं ये कर रही हूँ, अभी नहीं करूँगी। तो उसमें गुस्सा नहीं आया लेकिन उसमें थोड़ी इरिटेशन हुई कि मैं इसको दिख भी रहा है कि मैं ये काम कर रही हूँ, फिर भी ये आके बीच में मेरे को इंटरप्ट करके बोल रहा है कि पहले वो कर ले। तो वो काम खत्म भी होने वाला था। तो उसमें थोड़ी इरिटेशन मेरे को ऐसे अ, दिखी कि इरिटेशन आ रही है, जबकि मैं अपनी तरफ से मतलब कि नॉर्मली बोल रही थी कि मैं ये टास्क अभी कर रही हूँ अ, तो अभी नहीं करूँगी वो, मैं काम बाद में कर लूँगी, तुम कर लो। तो ऐसे इरिटेशन और एंगर ये जब रिएक्शन हुए तो मेरे को थोड़ा ध्यान जाता है। और उस दूसरी सिचुएशन में मुझे ये लगा कि मैंने ये स्वीकार किया हुआ है कि अगर मैंने बोला कि ये मैं कर रही हूँ तो अ, मैं सही बोल रही हूँ, मतलब कि उसको मान लेना चाहिए। मैंने अपने आप को जैसे स्वीकारा हुआ है कि जो काम मैं कर रही हूँ वही सही प्रायोरिटी में है और वो मैं छोड़ के नहीं आ सकती। तो ये किसी चीज को स्वीकार लेना या ये मैंने मान लिया है या मेरी आदत है या ये मेरा संस्कार है, इसको कैसे डिफरेंशिएट करेंगे किसी भी सिचुएशन में या इमेजिनेशन में?
जी जी जी।
भाई अ, मतलब मेरा क्वेश्चन ठीक से रख पाई मैं?
हाँ मतलब मैं बता देता हूँ मुझे क्या समझ में आया है, फिर आप बताइएगा क्वेश्चन मुझ तक पहुँचा है कि नहीं पहुँचा है। मैं जो समझ पाया आपकी बात से वो ये समझ पाया है कि मैं अपना कोई काम कर रहा हूँ, है ना, वो मेरी प्रायोरिटी पर है, दूसरा व्यक्ति उसको इंटरप्ट कर देता है, फिर मेरे अंदर जो रिएक्शन आता है उस रिएक्शन को मैं समझ नहीं पा रही हूँ, ये मान्यता से है या किसी और वजह से है। बताइए, यही पूछना चाह रही हैं कुछ और?
हाँ जी, कि मतलब वो चीज अ, जो भी रिएक्शन है वो मान्यता है, वो संस्कार है, हैबिट है, या फिर जैसे हम कह लेते हैं ना कि मैंने स्वीकारा हुआ है अ, वो चीज को, तो वो चीज डिफरेंस नहीं क्लियर हो रहा।
ठीक है, तो उसको देखेंगे दीदी कि दो भाग में मैं उसको रख देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं किसी काम में बहुत इंडल्ज हूँ, है ना, पूरी कल्पनाशीलता मैंने उसमें लगा रखी है, मैं उसको कुछ इंडल्ज हूँ, कुछ करने की कोशिश कर रहा हूँ, और बीच में कोई आता है एकदम से इंटरप्ट कर देता है। तो जो मेरा इंडल्जेंस था उस काम में, जो मैंने पूरी कल्पना शक्ति लगा रखी थी, वो एकदम से हटता है। हटता है, इस वजह से मुझे परेशानी आती है। एक भाग तो ये है, लेकिन दूसरा भाग ये है कि अब जब दूसरे व्यक्ति को मैं देखता हूँ, उसके लिए विरोध का भाव आता है, तो ये दूसरा भाग है। तो उसमें मैं अभी यही कहना चाहूँगा कि हम कितना भी इंडल्ज हो, है ना, बाहर के काम में, जब कोई व्यक्ति इंटरप्ट करता है मुझे, तो उस पर जो रिएक्शन आ रहा है वो तो इस बात से आ रहा है कि इस व्यक्ति को ये क्यों नहीं दिख रहा था कि ये काम मेरे लिए बहुत प्रायोरिटी पर है, है ना? जैसे मान लीजिए आप लैपटॉप पे लगे हैं, काम कर रहे हैं, एकदम से बच्चा आके कूद जाए बेड पे, तो हम एकदम से रिएक्शन में रहते हैं, बेटा तुम्हें पता नहीं मम्मी काम कर रही है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो अगर हमको ये दिख जाए कि मेरे लिए वो चीज़ प्रायोरिटी पे थी, उसके लिए अभी वो प्रायोरिटी पे नहीं है, इस वजह से उसको इतनी गंभीरता से नहीं ले पाया, इतनी गंभीरता से मैं ले रहा हूँ क्योंकि मेरी वो प्रायोरिटी है। नहीं ले पाया यहाँ तक ठीक है, अगर ये हमारे में सेंस जाएगा कि उतनी गंभीरता से वो नहीं ले पाया, जो मेरी प्रायोरिटी हो उसकी भी प्रायोरिटी नहीं है, तो भी मेरे में उसके लिए रिएक्शन नहीं आएगा, है ना। काम डिस्टर्ब हुआ उससे हो सकता है मैं अनकंफर्टेबल हो जाऊँ, लेकिन उसके लिए रिएक्शन नहीं आएगा। उसके लिए रिएक्शन आ रहा है तो कहीं ना कहीं इसके पीछे ये एक मान्यता हो सकती है कि दूसरों को समझना चाहिए कि मैं बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहा हूँ, या दूसरे की इंटेंशन उस समय मैं नहीं देख पा रहा हूँ कि क्या है। उस समय मेरे लिए मेरा जो टास्क है वो प्रायोरिटी पे आ गया है, जो उसके लिए भाव है, यानी कि विश्वास के भाव की जो हम बात कर रहे हैं, है ना, वो प्रायोरिटी पे अभी नहीं आया है, वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हुआ है। तो अगर ये क्लियर हो जाता है कि उसकी प्रायोरिटी कुछ और थी, इसलिए मेरी प्रायोरिटी को समझ नहीं पाया, तो मेरे में उसके लिए कम से कम रिएक्शन नहीं आता, क्योंकि मैं ये देख पाता कि उसका इंटेंशन ठीक है, प्रायोरिटी डिसाइड करने में इशू हो रहा है हमारे और उसके बीच में। लेकिन अगर उसके ऊपर कहीं ना कहीं रिएक्शन आ गया है, भले थोड़ी देर के लिए रहा है, तो इसका मतलब हम इस बात को ठीक से नहीं देख पाए कि उसका भी चाहना सुखपूर्वक जीने की है।
हमको लगा है कि मेरे में डिस्टर्बेंस हुआ है, और डिस्टर्बेंस क्यों हुआ है? क्योंकि इसकी वजह से हुआ है। तो ध्यान से देखेंगे इसकी वजह से नहीं हुआ है। हमारे में जो प्रायोरिटी सेट है, हम ये मान के चल रहे हैं दूसरा भी उसको उतनी प्रायोरिटी से देखे, ये जो मान लिया है ये एक प्रॉब्लम है। तो ऐसी संभावना तो है ही, मेरे लिए जो प्रायोरिटी पे है वो आपके लिए प्रायोरिटी पे ना हो, लेकिन मेरे में जो भाव है वो आपके अंदर भी मेरे लिए भाव हो, इसकी संभावना पूरी हो सकती है। तो इस बात को नहीं देख पाने के कारण मुझे लगता है रिएक्शन आने की संभावना बनती है। बताइए दीदी, ठीक लग रहा है आपको?
हाँ जी, ये चीज़ मैंने आफ्टर थॉट्स में आई थी, प्रायोरिटी से रिलेटेड जो आपने बताई है कि मेरी प्रायोरिटी मेरा टास्क था और उसका टास्क उसकी प्रायोरिटी, तो इस वजह से वो कन्फ्लिक्ट आया। तो ये पॉइंट आफ्टर थॉट्स में नोट किया था, बट ये भाव नहीं दिखता, जैसे स- कौन सा भाव है।
जी, और उस हाँ, उसी के लिए दीदी मैं कह रहा था ना, उसी के लिए मैं सुबह मैंने यहीं से स्टार्ट किया था कि अभी क्या है कि हम बहुत सामान्य घटनाओं में ध्यान देते नहीं है, तो जब ये चीज़ हो जाती है तो फिर आफ्टर थॉट के रूप में हम उसको कंक्लूड करते हैं। तो इसीलिए मैं सुबह से इस बात पर फोकस कर रहा था कि हम क्या सामान्य घटनाओं में भी इस बात को नोट कर रहे हैं कि मेरे अंदर जो निर्णय हो रहा है, जो भाव बन रहा है, वो समझ के साथ हो रहा है कि मान्यता के साथ। अगर उसको सामान्य घटनाओं में नोट नहीं कर रहे हैं, ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो जब इस तरह की घटनाएँ होती हैं फिर वो आफ्टर थॉट के रूप में ही निकल के आएगा, क्योंकि उस समय तो चीज़ें ट्रिगर हो चुकी होती हैं। जैसे बच्चे को हम लोग पढ़ाई करवाते हैं ना, तो जब उसको ए बी सी डी सिखाते हैं तो बहुत सामान्य घटनाओं से जोड़ के बताते हैं पहले। ए फॉर एप्पल होता है, एप्पल सामने रखा हुआ है, बी फॉर बॉल है, बॉल सामने है। सामान्य घटनाओं के साथ उसमें बिठाते हैं चीज़ों को, फिर धीरे धीरे जब बैठ जाती हैं, अब वो किसी भी स्थिति में हो, अब आप पूछेंगे ए फोर क्या है, दस चीज़ें बता देगा वो। तो ये जो अभ्यास है ना सामान्य घटनाओं में करने का, ये एक महत्वपूर्ण बात है। तो एक पुरानी वो है ना कहावत, दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे ना कोई। तो जब हम परेशान होते हैं तब आफ्टर थॉट के रूप में इन सब चीज़ों को विश्लेषण करते हैं, लेकिन जब चीज़ें सामान्य हैं तब हम ध्यान ही नहीं दे रहे होते हैं। तो जब सामान्य चीज़ जगह पर ध्यान नहीं दे रहे होते तो असामान्य जगह पर ध्यान जाना तो बहुत ही मुश्किल काम है। तो इसीलिए मुझे लगता है इसका एक सोल्यूशन ये है कि हम सब लोग बहुत ही छोटी छोटी घटनाओं में इस चीज़ को ऑब्जर्व करना चालू करें कि अभी जो मेरे में निर्णय हुआ है इसके पीछे का आधार क्या है। बहुत छोटी छोटी घटनाओं में अगर इनको छोटी छोटी जगह हम अभ्यास करेंगे तब हमारा ये बड़ी जगह या जो असामान्य चीज़ हो जाती है घटना, उसमें हमारा अभ्यास बहुत सहज रूप से बना रहेगा। ऐसा मुझे लगता है दीदी।
जी भैया।
ठीक है दीदी, ठीक है।
जी, थैंक यू।
तो समय हो गया है काफ़ी, तो सभी को नमस्ते। हम लोग जिनका हैंड रेज है कल हम लोग ले लेंगे, और इसी होमवर्क के साथ हम लोग चले कि अब बहुत ही सामान्य घटनाओं में भी हम लोग को देखना है कि हमारे निर्णय के पीछे का आधार क्या है। इसके साथ कल हम लोग मिलेंगे, फिर बात को रखेंगे।